तो कई बड़े संदेश BJP ने अपनी पहली सूची में दिए हैं। क्या कुछ ये संदेश हैं, आइए देखते हैं हमारी इस खास रिपोर्ट में।
BJP ने Lok Sabha चुनावों के लिए उम्मीदवारों की पहली सूची का ऐलान कर दिया है। लिस्ट में ऐसे कई नाम हैं जिससे BJP की रणनीति को लेकर साफ संकेत मिलते हैं। पार्टी के युवा और तेज तर्रार चेहरों को खूब तवज्जो मिला है। दिल्ली में बांसुरी स्वराज को नई दिल्ली सीट से उम्मीदवार बनाया गया है। दिल्ली BJP की महासचिव रह चुकी कमलजीत सहरावत को पश्चिमी दिल्ली से BJP ने टिकट दिया है, तो प्रवीण खंडेलवाल को चांदनी चौक से चुनाव मैदान में उतारा गया है।
हम वोट मांगने जा रहे हैं हमारे लोकप्रिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की विकास की नीतियों पे, क्योंकि मोदी की गारंटी है और मोदी की गारंटी होती है गारंटी पूरे होने की गारंटी। और मैं जानती हूँ कि भारत की जनता को इतना अटूट विश्वास है मोदी जी की एक एक विकास की नीति पे कि हम इस बार 400 पार, फिर एक बार मोदी सरकार।
बात यूपी की करें तो जिन Lok Sabha सीटों पर वर्ष 2019 में BJP को जीत हासिल नहीं हुई थी, वहां नए उम्मीदवारों को मैदान में उतारा गया है। अंबेडकर नगर से बसपा से आए मौजूदा सांसद रितेश पांडे को BJP ने अपना उम्मीदवार बनाया है, तो श्रावस्ती सीट से विधान परिषद सदस्य साकेत मिश्रा उम्मीदवार बनाए गए हैं, जबकि जौनपुर से कृपा शंकर सिंह को मैदान में उतारा गया है। कृपा शंकर सिंह मुंबई कांग्रेस के अध्यक्ष और राज्य सरकार में मंत्री रह चुके हैं। वो पहले ही भाजपा में आ चुके थे। राजस्थान की चूरू Lok Sabha सीट से BJP ने पैरा ओलंपिक के सबसे सफल खिलाड़ी देवेंद्र झाझरिया को चुनाव मैदान में उतारा है। पद्मश्री और पद्म भूषण से सम्मानित देवेंद्र भाला फेंक के खिलाड़ी हैं। उन्होंने दुनिया में भारत का नाम रोशन किया है। केरल से BJP ने मल्लपुरम से मुस्लिम उम्मीदवार को मैदान में उतारा है। कालीकट यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर रह चुके डॉक्टर अब्दुल सलाम को BJP ने मल्लपुरम से अपना उम्मीदवार बनाया, जबकि त्रिशूर से मशहूर एक्टर सुरेश गोपी को भाजपा ने टिकट दिया है। बात तेलंगाना की करें तो जहीराबाद Lok Sabha सीट से बीबी पाटिल को टिकट दिया गया है। बीबी पाटिल बीआरएस से मौजूदा सांसद हैं और दो दिन पहले ही BJP में शामिल हुए हैं। वहीं हैदराबाद सीट पर BJP ने ओवैसी के खिलाफ डॉक्टर माधवी लता को चुनाव मैदान में उतारा है, जबकि पश्चिम बंगाल की बोलपुर सुरक्षित सीट से प्रिया साहा को BJP ने उम्मीदवार बनाया है। प्रिया साहा ने टीएमसी के नेताओं के खिलाफ खूब मोर्चा निकाला था। बात झारखंड की करें तो लोहरदगा से समीर उरांव को टिकट दिया गया है। समीर उरांव BJP अनुसूचित जनजाति मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। बात एमपी की करें तो भोपाल से BJP ने आलोक शर्मा को अपना उम्मीदवार बनाया है। छत्तीसगढ़ में कांकेर Lok Sabha सीट से अंतागढ़ के पूर्व विधायक भोजराज नाग को Lok Sabha का प्रत्याशी बनाया गया है। अनुसूचित जनजाति सुरक्षा मंच के संयोजक हैं। BJP की पहली सूची में जमीन पर काम करने वाले और सक्रिय सांसदों को तो तरजीह मिली ही है, युवा चेहरों के साथ जमीनी नेताओं को भी खूब प्राथमिकता दी गई है।
BJP का संदेश साफ है कि राजनीति में आ रहे युवाओं और जमीनी नेताओं को पार्टी आगे बढ़ाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ने वाली, यानी उन्हें चुनावी राजनीति में खूब मौका दिया जाएगा। ब्यूरो इनपुट के साथ शैलेंद्र मिश्र, DD News, दिल्ली।
अब की बार 400 के पार इसी नारे के साथ बीजेपी एनडीए गठबंधन के साथ चुनाव मैदान में उतर रही है और इसी ललकार में किस तरह की चुनावी रणनीति है, किस तरह से चेहरों पर दाव लगाया गया है, किस तरह की राजनीति को बीजेपी दिशा।